हम इंडियन्स कितने ज़ादा एमोशनल होते हैं ये बताने की जरूरत नहीं है यही वज़ा है कि अगर हमें कोई चीज एक बार पसंद आ गई तो हम हाथ धोकर उसके पीछे बढ़ जाते हैं इतना ही नहीं किसी इंसान या चीज से प्यार करने के साथ साथ अगर हमारा दिमा किसी पर खराब हो गया तो हमें तब तक चैन नहीं पड़ता जब तक कि हमको नुकसान पहुचाने वाले इंसान की रातों की नींद ना हराम हो जाए यही वज़ा है कि हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों में लोग आज भी अलग-अलग चीजों या लोगों के लिए ऑप को बताने वाले है कि जादतर इंडियन्स किस चीज के लिए उपसेस्ट है इंडियन्स के टॉप 10 अपसेशन को देखने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिएगा मिल गया सो मिट्टी है जो नहीं मिला सो सोना है इंडियन्स की फितरत भी कुछ हद तक इस शेड से मेल खाती है ऐसा इसलिए क्योंकि हम भारती लोग ज़्यादा तर उसी चीज के पीछे भागते है जो चीज हमारे पास नहीं होती जैसे कि हम में से जादतर लोगों की स्किन का शेड ब्राउन या ब्लाक कलर का होता है और हमको इस बात का भी पता होता है कि हम चाहा कर भी गोरे नहीं हो सकते लेकिन इसके बाद भी इंडियन्स उमीद का दामन नहीं छोड़ते और सब कुछ जानने समझने के बाद भी गोरा होने के लिए बाजार में बिकने वाली अलग-अलग तरह की फेरनेस क्रीम्स को लगाने से बाज नहीं आते खुद को गोरा बनाने के लिए हम भारते कितने जादा उत्सुक रहते हैं इसका अंदाजा यही से लगाया जा सकता है कि आज बाजार फेरनेस क्रीम्स और ऐसे प्रोड़क्ट से भरा पड़ा है जिनके इस्तिमाल से आपका चेहरा चमकाने की बात की जाती है और इंडियन मार्केट में प्रोड़क्ट्स की बिकरी करोडों में होती है हर मा बाप चाहते हैं कि उसके बच्चे पड़ लिखकर अपने पैरों पर खड़े हो जाए और फिर जल्दी बच्चों की शादी के पवित्र बंधन में बांध दिया जाए पर शादी अरेंज हो या लव दोनों ही केसिज में एक चीज हमेशा कॉमन रहती है मतलब रिष्टा कितना भी गहरा हो और लड़का लड़के भले ही इक दूसरे के लिए जान तक देने को तैयार हो पर अगर दूलह और दूलहन की कुंडली नहीं मिल रही है तो किसी भी कीमत पर जादा तर इंडियन पेरेंट्स अपने बच्चों को इस तरह की शादी करने से रोकते है और कुंडली ना मिलने की वज़े से हर साल हजारों इंडियन कापल्स की मैरिज तूटती है हाला कि अच्छी बात तो ये है कि जैसे जैसे हमारे देश में शिक्षा और जागरुकता का स्थर बढ़ रहा है तो लोगों में भी समझ आई कि सिर्फ कुंडली मेल खाने से दो दिलों का मेल मिलाप नहीं हो सकता और यही वज़ा है कि पड़े लिखे परिवार के लोग कुंडली मिलाने के चक्कर में अपने बच्चों का भविश्य खराब करने से बचते है आप में से शायद ही कोई ऐसा इंसान होगा जो आज भी स्वीट्स को देखकर खुद को कंट्रोल कर पाता हो और अगर आपकी उमर 50 के पार है तो भले ही आपको शुगर जैसी गंभीर बीमारी हो लेकिन इसके बावजूद भी किसी मिठाई या घर में बनने वाला कोई मीठा पकवान सामने आते ही आप भी उस पर बच्चों के तरह तूट पड़ते होंगे यही बज़ो है कि मीठा खा खा कर हमारा पेट भले ही ना भरता हो पर एक समय बाद हमें मीठा खाने के चलते इतनी जादा बीमारिया घेर लेती है कि कई बार शुगर लेवल्स के बढ़ने के चलते एक बुजर्ग इंसान की मौत भी हो जाती है बता दे कि बुजर्ग लोगों के साथ साथ आज के यंग्स्टर्स के खराब खान पान और गलत दिन चरया के चलते उन्हें भी शुगर जैसी गंभीर बिमारियों का आमना सामना करना पड़ रहा है ऐसे में हमारी तो आप से ही गुजारिश है कि अगर आप भी भारी मातरा में शुगर प्रोड़क्स लेते हैं तो आज ही अपनी आदत को छोड़ दे और फिर मैं अपनी गल्फरिंड को इस तरह की कार में बठा कर हवा से बाते करता और यही वज़ा है कि आपने अपने आसपास ऐसे कई लोगों को देखा होगा जिनकी जेब में भले ही फूटी कौडी तक ना हो पर सिर्फ दिखावे के चलते लोग लोग लोन या एमाई पर महंगी गाड़िया खरीद लेते हैं ऐसे में आप खुदी अंदाजा लगा सकते है कि हम भारतिये लोग किस कदर कार्स के दीवाने होते हैं वैसे बड़ी कार्स के साथ साथ मार्केट में अभी हाल ही में लॉंच हुई बज़िट फ्रिंडली कार्स को खरीदने में भी इंडियन्स पीछे नहीं है यही वज़ा है कि आज के वक्त हर साल सिर्फ कार्स की बिखरी से ही कंपनीज अर्बो रुपे कमाती है वैसे क्या आप किसी ऐसे इनसान के बारे में जानते हैं जो कार्स के लिए एक दम पागल हो अगर हाँ तो इस बारे में हमें कॉमेंट में लिखना मत भूलिएगा इनसान कितना भी बड़ा या छोटा क्यों ना हो लेकिन जब बात आती है गली और नुकडों में बिखने वाले स्ट्रीट फूट्स की तो हर किसी के मुँ में एक बार तो पानी आही जाता है यही वज़ो है कि देश के अलग-अलग हिस्सों में बिखने वाले स्ट्रीट फूट्स को भारतियों के साथ साथ विदेशियों ने भी काफी पसंद किया है छोले बटूरे से लेकर चाट समोसे तक, आलू कुल्चे से लेकर दही जले भी तक यह सारे ही व्यंजन इतने जादा स्वादश्ट होता है कि अगर एक बार किसी ने इनको चक लिया तो अगली बार इन खास तरह के व्यंजनों को देखते ही सामने वाले के मूँ से लार टपक ही पड़ती है वैसे गली और नुकडों में बिकने वाला भोजन भले ही आपको टेस्टी लगता हो पर एक सच्चाई ये भी है कि अगर आप लंबे समय तक गली नुकड में बिकने वाले खाने का सेवन करते है तो एक समय बाद आप भी बुरी तरह से बीमारियों से घिर सकते है इसलिए हमारी आप से यही सला है कि आप बेशक गली नुकड पर मिलने वाले खाने को खाए पर बहुत ही सीमित मातरा में वैसे जब गली नुकड पर मिलने वाले भोजन की बात चल ही रही है तो क्यों ना आप भी हमें बता दे कि आखिर कौन सा स्ट्रीट फूड आपको सबसे ज़्यादा पसंद है आपने गौर किया होगा कि एक समय ऐसा था कि जब लोग खुद के बाल और खुद की चाल ढाल को मशूर सूपरस्टार राजेश खन्ना की तरब बनाने की कोशिश करते थे वही एक दोर ऐसा भी आया जब अमिता बच्चन की लंबी पतलून की नकल पूरी दुनिया भर के यूवा लोगों ने की और आज भी यूवा लोग अपने मन पसंदीदा बॉलिवुड सितारे से जोड़ी हर छोटी बड़ी जानकारी हासल करने के साथ साथ उनके पहनावे को भी नकल करने से बाज नहीं आते इन सभी घटनाओं को देखकर लगता है कि भारत में रहने वाले लोगों के पागलपन की बात हो और उसमें बॉलिवुड इंडस्ट्री का नाम ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता खैर ये इस तरह की घटनाओं को देखकर ऐसा लगता है कि लोगों के दिलों में पुराने समय से लेकर आज तक बॉलिवुड के लिए खास तरह का प्यार है और यही वज़ो है कि जनिता जिस भी सितारे को पसंद करती है उसको चन्धी दिनों के अंदर फर्ष से अर्ष पर लाखडा करती है बारत में हर काम जुगाड से होता है और अगर कोई काम जुगाड से नहीं हो रहा है तो मतलब है कि आपको कुछ और जुगाड करने की जरूरत है गाडी में खत्म हुए तेल से लेकर घर की चाबी भूल जाने तक हर चीज का समाधान करने के लिए भारतिय लोग उपर वाले से भी ज्यादा जुगाड में भरोसा रखते है इतना ही नहीं किसी तरह के सरकारी काम के अटक जाने पर भी ग्यान नहीं बलकि जुगाड ही काम करता है ट्रेन में अनौपचारिक रूप से सफर करने के साथ-साथ बैंक की लाइन में खड़ा एक आम इंसान भी जुगाड की तलाश में ही रहता है वैसे क्या आपने कभी भी किसी तरह की मुसीबत में अटक जाने के बाद खुद को जुगार की मदद से मुसीबत से निकालने की कोशिश की है आपका जवाब अगर हाँ है तो हमें इस बारे में नीचे लिखना ना भूले हमें दुनिया भर में मौझूद दूसरे देशों के बारे में तो नहीं पता कि आखिर वहाँ के लोग अंदविश्वास के बारे में जानते भी है या इस बारे में उनका क्या कहना है पर भारत के बारे में इतना तो कहा जा सकता है कि आस्था के साथ साथ हमारा देश अंदविश्वास से भी भरा हुआ है और यही वज़ा है कि कई बार अंदविश्वास के चलते ही सामने वाले को भारी मातरा में नुकसान उठाना पड़ता है अगर अंदविश्वास के कुछ उधारन की बात की जाए तो बिल्ली के रास्ता काट देने पर अपनी ही जगह पर रुक जाना या फिर छीक आने पर किसी काम को करते करते रुक जाना इसके अलावा कई अंदविश्वास तो ऐसे भी है जिनके बारे में सुनकर आपके कान ही फट जाएंगे जैसे कि गाव और छोटे अलाकों में आज भी ऐसा माना जाता है कि अगर किसी कारे को करने से पहले अचानक से आपके सामने खाली बाल्टी पड़ गई तो निश्चित तोर पर आपका वो काम नहीं बनेगा आपने अखबारों और समाचारों में अक्सर ऐसी खबरे पड़ी होंगी जहां ढोंगी बाबा ने कई लोगों को जहांसा दे कर उनसे करोडों रुपे हडप लिये और इत्तिफाक की बात है कि इतनी जादा तरक्की करने के बाद आज भी छोटे से छोटे आदमी से लेकर करोड़ पती इनसान भी इन जोली भाँ बाबाओ के चक्कर में अपना सब कुछ गवाने को तयार हो जाता है हैरानी की बात है कि आया दिन ढोंगी बाबाओ के भंडा फोड के बावजूद भी लोग सब कुछ जानने समझने के बाद भी इन्हें ऐसे पूछते है जैसे कि ये कोई ढोंगी बाबा नहीं बलकि कोई भगवान हो आपने अभी हाल ही में कई ऐसे चमतकार करने वाले बाबाओ के बारे में सुना होगा जो चमतकार दिखाने का दावा करके अमीरों को लूटते थे हैरान करने वाली बात तो ये है कि बाबाओ के चलते ही घर की बहु बेटियों का भी शोशन किया गया ऐसे में हमारी आपसे गुजारिश है कि किसी भी बाबा ये ढूंगी पर विश्वास करने से पहले अपनी अकल का जरूर इस्तमाल करे दुनिया भर में शायद ही कोई ऐसा भारतिय हो जो इस खेल का नाम सुनते ही रोमांच से ना भर जाता हो भारत में क्रिकेट खेल नहीं इमोशन है और अगर मैच पाकिस्तान के साथ हो तो फिर तो लोग टीवी से ऐसे चपक जाते है जैसे फेविकॉल का जोड हो यहां लोगों में भारत के मैच जीतने की खुशी इसकदर मनाई जाती है जैसे क्रिकेटर्स जंग फतह करके आए हो और यही वज़़ा है कि यहां क्रिकेट वर्ल्ड कप को किसी तेवहार से कम नहीं आका जाता है कमाल है ना आज भले ही होकी भारत का राष्ट्य खेल हो पर क्रिकेट का नाम सुनते ही हर इंडियन के मन में जो भावना आती है उसको शब्दों में नहीं परोया जा सकता अब आज के लिए बस इतना ही मिलते है अगली वीडियो में जाने से पहले आप इस वीडियो को लाइक, कॉमेंट और शेयर करना ना भूले और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द कर ले ताकि आपके पास जल्द से जल्द हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन पहुँच सके